हाय दोस्तों, गुड इवनिंग। आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आप लोग को वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में हमने Practice set कराया था, एक, एक से लेके तीस तक के क्वेश्चन तक का करा दिया था। और क्या है था इकतीस से और आज सत्तर तक का क्वेश्चन हम कराएँगे। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। थर्टी वन का जो क्वेश्चन है, क्या कहा गया है कि चाकपट को कहते हैं। चाकपट को क्या कहते हैं? श्यामपट, बोर्ड, श्वेतपट, मॉडल। तो चाकपट, चाकपट को हम कहते हैं श्यामपट। ए इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लैश कार्ड का आकार होता है क्या है? पचास बाई सत्तर, सत्तर बाई तीस, चालीस, चालीस बाई बीस और क्या छियालीस बाई बावन। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ए सही होगा। क्या है? पचास से पचास बाई सत्तर का होना चाहिए क्या फ्लैश कार्ड का आकार। ए इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बनाने में सरल, बनाने में सबसे सरल है, बनाने में सबसे सरल क्या है? बार ग्राफ, चित्रग्राफ, रेखा ग्राफ, इनमें से सभी। तो बनाने में जो सरल होता है तो बार ग्राफ जो होता है ये बनाने में सरल होता है। इसका आंकड़ा बार ग्राफ से आंकड़ा निकालने में भी क्या होता है? सरल होता है। आगे क्वेश्चन है कि विषय का विस्तृत विवेचन किया जाता है। विषय का विस्तृत विवेचन किया जाता है किसमें? पुस्तकों में, चित्रों में, पोस्टर्स में और कार्ड्स में। किसमें किया जाता है विषय का विस्तृत विवेचन? तो पुस्तकों में किया जा सकता है। इसका आंसर ए सही है। आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। श्रव्य सामग्री नहीं है, श्रव्य सामग्री नहीं है क्या? गाने, क्या tape recorder, film strip, gramophone. तो श्रव्य सामग्री नहीं है, श्रव्य मतलब जो सुनने वाली, किसी को जो सुना जा सके। तो इसमें कहा गया कि श्रव्य सामग्री नहीं है, तो क्या नहीं है? तो फिल्म स्ट्रिप ये क्या है? श्रव्य सामग्री नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दृश्य सामग्री नहीं है, दृश्य सामग्री नहीं है क्या? रेडियो, मॉडल, स्लाइड और फ्लैश कार्ड। तो दृश्य सामग्री नहीं है तो क्या नहीं है? तो रेडियो क्या है? ये दृश्य सामग्री के अंतर्गत नहीं आएगा, यह श्रव्य सामग्री के अंतर्गत आएगा। आपका दृश्य में मॉडल है, स्लाइड है, फ्लैश कार्ड, ये सभी क्या है आपके दृश्य सामग्री में आएँगे। और रेडियो क्या है? श्रव्य सामग्री में आएगा। तो क्वेश्चन कहा गया कि दृश्य सामग्री नहीं है तो रेडियो नहीं है, इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दृश्य व श्रव्य सामग्री है, चलचित्र है, टेलीविजन है, ड्रामा, इनमें से सभी। तो दृश्य श्रव्य सामग्री की बात कही गई है तो इनमें से सभी। आगे क्वेश्चन है कि जब कोई प्रगति चित्र द्वारा प्रदर्शित की जाती है तो उसे क्या कहते हैं? गोलाकार ग्राफ, रेखा ग्राफ, पिक्टोग्राफ, बार ग्राफ। जब कोई प्रगति चित्र द्वारा प्रदर्शित की जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम पिक्टोग्राफ कहते हैं। सी इसका आंसर सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब एक ही वृत्त में अलग अलग भागों में प्रदर्शित करते हैं तो उसे ग्राफ कहते हैं, तो उसे कौन सा ग्राफ कहते हैं? जब एक ही वृत्त में अलग अलग भागों में क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, उसे कौन सा ग्राफ कहते हैं? रेखा ग्राफ, पिक्टोग्राफ, गोलाकार ग्राफ, चित्रग्राफ। तो उसे क्या कहते हैं? वृत्त में बात कही गई तो वृत्त में जब ग्राफ को बताया जाएगा तो उसे गोलाकार ग्राफ कहा जाएगा। बीस का आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रदर्शनी सामग्री का प्रकार है, तो प्रदर्शनी सामग्री का प्रकार है क्या है? पोस्टर है, प्रदर्शनी है, मॉडल, इनमें से सभी। तो प्रदर्शनी सामग्री का प्रकार क्या है? इनमें से सभी। डी इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि विभिन्न ऋतुओं ऋतुओं में प्रकाश की मात्रा और तेजी हो, तेज है, तेजी है क्या है? विभिन्न वस्तुओं में प्रकाश की मात्रा और तेजी क्या बताती है? घटती है, बढ़ती है, घटती बढ़ती है, समान रहती है। तो इसका आंसर सी सही होगा, घटती बढ़ती रहती है। आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन उपयुक्त है? पर्दों द्वारा कमरे के सौंदर्य में वृद्धि नहीं होती है। पर्दों द्वारा घर के अंदर आरामदायक स्थिति उत्पन्न करना संभव नहीं है। वर्षा ऋतु में पर्दे भारी होने चाहिए। पर्दों से कमरे की ऊँची दीवारों को नीची एवं नीचे नीची को ऊँचा का भ्रम होने का उत्पन्न किया जा सकता है। इसका आंसर क्या होगा? डी सही होगा। आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। गलीचों को स्वच्छ बनाए रखने के लिए, गलीचों को स्वस्थ बनाए रखने के, स्वच्छ बनाए रखने के लिए बाहर डॉट डॉट आवश्यक बिछानी चाहिए। तो क्या चादर, दरी, पावदान, क्या है उपयुक्त सभी। तो अंदर जैसे कि रूम के अंदर आप गलीचे अगर फैलाए हुए हैं तो उसमें क्या है कि आप अगर दरवाजे के पास अगर पायदान रख दी, दे रही हैं, अगर पायदान रखा जा रहा है उसमें बाहर दरवाजे के पास, तो उससे क्या होता है कि बाहर जो मिट्टी आएगा, धूल आएगा तो पावदान पे ही रह जाएगा, बाहर अंदर गलीचे तक नहीं आएगा। तो क्या है, गलीचा क्या रहेगा, स्वच्छ बना रहेगा। इसका आंसर सी सही होगा, पावदान। आगे क्वेश्चन है कि डॉट डॉट के रेशे से छोटे बिछावन तथा पावदान बनाए जाते हैं। कपास, नारियल, रेशम से उपयुक्त सभी से बिछावन जो बनते हैं, जो पावदान के बिछावन, पायदान के जो बिछावन बनते हैं, जो डिजाइनिंग की जाती है, बनाई जाती है जो डोरमेट, तो किससे बनाई जाती है? तो नारियल से बनाई जाती है। नारियल के रेशों से क्या होता है, डोरमेट बनाई जाती है। सी इसका आंसर। आगे क्वेश्चन है कि डॉट डॉट गृह सज्जा में सजीवता एवं सरसता लाने का कार्य करती है। चूहे, मक्खियाँ, मछलियाँ, मच्छर। गृह सज्जा में सजीवता एवं सरसता लाने का कार्य करती हैं। कौन करता है? मछलियाँ करती हैं। बीस का आंसर सही होगा।
आगे क्वेश्चन है कि हल्के रंग के चित्रों को डॉट डॉट रंग की दीवारों पर टांगना चाहिए, मिश्रित, गहरे, हल्के, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हल्के रंग के चित्रों की बात करेंगे तो हल्के रंग के चित्रों के साथ जो दीवार का रंग होना चाहिए वो हल्का रंग होना चाहिए। तो बीस का आंसर सही होगा। आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चित्र किसी भी कमरे की डॉट डॉट को सुंदरता प्रदान करते हैं। चित्र किसी भी कमरे की डॉट डॉट को सुंदरता प्रदान करते हैं, छत, दीवारों, निरस्ता, फर्श। तो इसका आंसर क्या होगा? सी सही होगा, दीवारें। क्या होता है किस चित्र, जो किसी भी चित्र के कमरे, जो कमरे होते हैं उसमें जो चित्र लगता है उसकी जो सुंदरता बढ़ाने के लिए जो दीवारों पे लगाई जाती है तो क्या होती है, सुंदरता निखर के आती है दीवारों की। सी इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चित्रों को मढ़वाने की उनकी डॉट डॉट की गति रुक जाती है, आकार, रेखाओं का, सुंदरता का, कल्पना का। तो जब चित्रों को मढ़वाने से क्या होता है, रुक जाती किसकी गति, रेखाओं की गति रुक जाती है। सी इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सज्जा में उपसाधनों में सबसे महत्वपूर्ण उपसाधन है। सज्जा में उपसाधनों में सबसे महत्वपूर्ण उपसाधन है पर्दे, कालीन, पुष्प सज्जा, चित्र। तो महत्वपूर्ण साध उपसाधन की बात करें तो पुष्प सज्जा, बीस का आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्प सज्जा एक महत्वपूर्ण डॉट डॉट है, तो आधुनिक कला है, प्राचीन कला है, फैशन, उपयुक्त सभी। तो पुष्प सज्जा एक महत्वपूर्ण है तो क्या प्राचीन कला है? पुष्प सज्जा क्या है, एक महत्वपूर्ण प्राचीन कला माना गया है, प्राचीन कला है। बी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाजीरे एक प्राचीन सज्जा की शैली है जिसमें डॉट डॉट पात्रों का प्रयोग किया जाता है। तो नाजीरे जो है, नाजीरे एक प्राचीन क्या है सज्जा की शैली थी। इन शैलियों में कैसे पात्र प्रयोग किए जाते हैं, चपटे, लंबे, पतले, मोटे। तो कैसे पात्र प्रयोग किए जाते हैं, लंबे पात्र प्रयोग किए जाते हैं। सी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फूलों का प्रयोग निम्न संख्या में किया जाना चाहिए, उपयुक्त, सम, विषम, किसी में भी। तो जो फूलों का प्रयोग निम्न संख्या में किया जाता है तो विषम संख्या में किया जाना चाहिए। सी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्प सज्जा में आकर्षक और बल देने के लिए डॉट डॉट शादी होनी चाहिए। तो क्या शादी होनी चाहिए, पात्र, पुष्प शैली, कमरे की व्यवस्था, पृष्ठभूमि। जब क्या है पुष्प सज्जा में आकर्षक बल लाने के लिए हम क्या करते हैं, पृष्ठभूमि को क्या है शादी रखते हैं। फिर क्या है, डी इसका आंसर सही होगा, पृष्ठभूमि। आगे क्वेश्चन है कि चौड़ी व कम ऊंची सज्जा जिसमें त्रिकोणी त्रिकोण आकृति का प्रयोग किया गया किया गया कहलाती है। तो क्या कहलाती है, औपचारिक पुष्प सज्जा, अनौपचारिक पुष्प सज्जा, शोका पुष्प सज्जा, जापानी पुष्प सज्जा। तो चौड़ी व कम ऊंची सज्जा की बात कही गई तो चौड़ी व कम ऊंची सज्जा और जिसमें त्रिकोण आकृति जो प्रयोग में लाती है वो कहलाती है तो शोका पुष्प सज्जा के अंतर्गत आता है। सी इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्प सज्जा प्रकार की है। तो पुष्प सज्जा की प्रकार क्या है, परंपरागत शैली, आधुनिक शैली, विदेशी शैली, उपयुक्त सभी। तो क्या है पुष्प सज्जा का प्रकार है तो क्या उपयुक्त सभी के अंतर्गत आएगा। डी इसका आंसर सही होगा।
आगे क्वेश्चन की ओर से देखते हैं, विदेशी शैली की सज्जा का एक प्रकार है। तो विदेशी शैली की सज्जा का प्रकार है रिका, वशोका, मोरिबाना, नाजीरे, उपयुक्त सभी। तो विदेशी शैली की सज्जा की बात करें तो ये सभी क्या है, विदेशी शैली के प्रकार हैं, उपयुक्त सभी। डी इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू फर्नीचर खरीदते समय ध्यान रखना चाहिए कि वह सजावटी हो, उपयोगी हो, सस्ता हो, नक्काशीदार हो। तो घरेलू फर्नीचर खरीदते समय हम क्या ध्यान देते हैं, उपयोगी हो। जो वस्तु हम फर्नीचर का खरीद रहे हैं, वो सामान खरीद रहे हैं तो क्या हो, उपयोगी हो, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। बीस का आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घर में पर्दे लगाने का मुख्य उद्देश्य है सजावट, आर्थिक स्थिति का प्रदर्शन, तीव्र वायु, प्रकाश व गर्मी से बचाव, अंधकार। तो इसका आंसर क्या होगा, सी, तीव्र वायु, गर्मी, प्रकाश व गर्मी से बचाव। सी इसका आंसर सही होगा। पर्दे लगाने के मुख्य उद्देश्य क्या है, तीव्र वायु, प्रकाश व गर्मी से बचाव। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फूलदान में फूलों को अधिक समय तक ताज़ा रखा जा सकता है पानी में थोड़ा चीनी मिलाकर डालकर, पानी में थोड़ा नमक डालकर, फूलदान, फूलदान को धूप में रखकर, फूलदान को छाया में रखकर। तो इसका आंसर सी सही होगा, फूलदान को धूप में रखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्प सज्जा की जापानी शैली को कहते हैं। पुष्प सज्जा की जापानी शैली को क्या कहते हैं? सोका, इकेबाना, मोरीबाना, रिका। तो पुष्प, पुष्प सज्जा की जापानी शैली को इकेबाना कहते हैं। सी इसका आंसर सही है। आगे क्वेश्चन है कि फाइबर ग्लास का निर्माण किस सन में हुआ है? 1930 में, 1931 में, 1932 में, 1933 में। तो फाइबर ग्लास का निर्माण जो सन बताया गया है तो 1931 सन में हुआ है फाइबर ग्लास का निर्माण। बी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेरीलीन का सर्वप्रथम निर्माण कहाँ के वैज्ञानिक ने किया? तो इंग्लैंड के, जापान के, चीन के, मिस्र के। तो टेरीलीन का सर्वप्रथम निर्माण कहाँ के वैज्ञानिक ने किया? तो इंग्लैंड के। ए इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वस्त्र रंगते समय डॉट डॉट भी डालते हैं, तेल, नमक, चीनी, उपयुक्त सभी। तो वस्त्र रंगते समय हम क्या डालते हैं? नमक का प्रयोग करते हैं। सी इसका आंसर सही होगा। राल क्या है? राल क्या है? वर्णक है, रंजक है, रंग है, तंतु है। तो राल एक वर्णक है। ए इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाट रंग रंजक का उदाहरण है। वाट रंजक का उदाहरण क्या है? इंडिगो है, नमक है, हल्दी कोलतार है। तो वाट रंजक का उदाहरण क्या है? इंडिगो। ए इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से रंजक अधिक पक्के रंग व टिकाऊपन वाले होते हैं? प्रत्यक्ष रंग, गंधक रंग, वाट रंग और विकसित रंग। तो इसका आंसर क्या होगा? वाट रंग क्या होते हैं? अधिक पक्के व टिकाऊ वाले रंग होते हैं। बीस का आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंधक रंजक का प्रयोग किस प्रकार के तंतुओं पर किया जाता है? जांतव रेशे, वनस्पति रेशे, कृत्रिम रेशे, उपयुक्त सभी। तो गंधक रंजक का प्रयोग जो बात कही गई इसमें तंतुओं का प्रयोग किया जाता है तो वनस्पतिक रेशे क्या है, गंधक रंजक का प्रयोग के अंतर्गत किया जाता है वानस्पतिक रेशों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक रंजक के प्रकार हैं जीव संबंधित, धातु संबंधी, वनस्पति संबंधी, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संश्लिष्ट रंजक सिंथेटिक डाई के प्रकार है, अम्लीय है, क्षारीय, उदासीन है, उपयुक्त सभी है। तो संश्लिष्ट रंजक की बात करेंगे जो सिंथेटिक के प्रकार सिंथेटिक सभी हैं, क्षारीय, अम्लीय, उदासीन है, उपयुक्त सभी है। डी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अम्लीय मोर्डेंट के रूप में क्षारीय रंजक में किसका प्रयोग किया जाता है? एसिटिक अम्ल का, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का, टैनिक अम्ल का, उपयुक्त सभी। तो अम्लीय मोर्डेंट के रूप में क्षारीय रंजक में किसका प्रयोग किया जाता है? तो टैनिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। सी इसका आंसर सही है। आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद ज़रूर पसंद आएगा। तो आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching.